प्रदेश सरकार दोरा 18 साल से 44 बज़ के लोगों के लिए 17 मेशे शुरू होने वाले वैक्सिनेशन के लिए जिला हमिरपूर प्रशाशन ने तैयारियां पूरी कर ले हैं वैक्सिनेशन स्थानों पर लोगों की भीर जमाना हो इसके लिए भी प्रशाशन ने स्वास्ते विवाग के साथ वैक्सिनेशन के लिए पलान त्यार किया है ताकी सोसल डिस्टेंसिंग के दारे में युवाओं को वैक्सिनेशन का टीका लगाया जाए हमिर्पूर डीसी देशिदा वनिक ने पत्रकारवारता में कहा कि आनलाइन रिजिस्टेर व्यक्ति ही टीकाकरण स्थान पर निधारी दिती में पहुंचे अने था विना वज़ा टीकाकरण स्थल पर पहुंचने वाले व्यक्तियों के खिलाफ कड़ी कारवय अमल में लाई जाएगी क्योंकि इससे नाकेबल स्वास्ति भिवाग की परिशानियां बड़ेगी तो टीकाकरण स्थल पर भी टीकाकरण में देरी होगी वनिक ने कहा कि जिला परशाशन के दोरा टीकाकरण स्थलों की संख्या को बढ़ाने के लिए भी तैयारियां की जा रहे हैं ताकि कोबिड संक्रमर से बचाब में काम किया जा सके उन्होंने लोगों से भी आभान किया है कि लोग जल्द अपना रजिस्टेशन दर्ज करवाएं और दी गई तिथी वो स्थल पर ही टीकाकरण करवाने के लिए पहुँचें हमें जो सूचना प्राथमिक सूचना के अनुसार 17 तारीक से जो है ये प्रक्रिया कुरे प्रदेश भर में होने जा रही है और इसके लिए सारी तैयारियां जो हैं हम करने में हमने तैयारियां पुरी शुरू कर दी हैं काफी तैयारियां पहले से ही चल रही थी हम पहले से ही बार-बार जो हमारे युवा जो वर्ग है 18 से 44 यॉर्स के बीच के उनको हम बोल रहे हैं बार-बार कि वो अपने आपको रिजिस्टर करें क्यूंकि ये जो अब क्यूंकि पॉपिलेशन काफी जादा होगा जो इस age group में cater होगा और जैसा हमें पता है कि अभी कोविट के काफी जो critical phase से हम गुजर रहे हैं और किसी भी तरह से हम crowding कहीं भी होने से बच रहे हैं तो vaccination कोविट का ही antidote है लेकिन साथ साथ में vaccination site खुद भी कहीं कोई cluster का रूप धारण ना करें वो भी हमें बहुत जरूरी और एहम चीज़ ध्यान में रखनी है हम कोशिश कर रहे हैं कि जहां तक possible हो scattered sites हो vaccination की ताकि लोग nearest possible location में आके लगा सकें और decentralized तरीके से लगवा सकें साथ में ये ध्यान दिलाना चाहूंगी सभी लोगों को कि जब जब जिस जिस दिन vaccination की site होगी उन ही लोगों को vaccination लगाई जाएगी और उन centers में आने दिया जाएगा जो उस दिन के लिए registered हूँ ऐसा कोई भी व्यक्ति जो unregistered है या उसकी session उस दिन scheduled नहीं है उसको ना उस दिन vaccination लगाया जाएगा तो उसको वेर्थ ही वापस जाना पड़ेगा और साथ में अगर वो corona curfew के timings के इधर उधर वो घूमते हुए पाये जाते हैं तो भी उसके खिलाफ कारवाई होगी तो ये चीज कृपया सभी लोग ध्यान में रखें कि आप लोग सभी जो है विधीवद registration करें और जो जिस दिन के लिए टाइम दिया जगया होता है registration में उसी दिन आप लोग जो है vaccination sites में आए ताकि हम अनवर्शेक रूप से भीर भी इकत्रित ना हो जो जो पात्रता रखते हैं उनको बिल्कुल समय से जो है vaccination होके हम free कर सकते हैं सिर्फ hospital हो में नहीं अभी भी हम health center तर तक लगाने की जो है हमने विवस्ताइं की हैं हम कोशिश कर रहे हैं कि और ज्यादा decentralized करेंगे एकत्वित करेंगे तो एक जगा पे ज्यादा लोग एकटना होंगे और इस समय पे जो है यह कहीं भी advisable नहीं है तो इसलिए थोड़ा हम स्टाफ को उस तरह से manage करना पड़ेगा जाहिर सी बात है जादा टीमें बनेंगी तो स्टाफ की जादा requirement रहेगी फिर भी हम जितना possible हो सके decentralized तरीके से vaccination के जो हैं पूरी मुहिम को करेंगे बहीं जिला में कई पंचातों में ज़ादा मामले सामने आने पर DC ने कहा कि कई क्षित्रों में अप्रैल मा में हुए समरों के बाद आजकल उनकी शित्रों में COVID के नए मामले सामने आ हैं जिससे अब स्वास्ति भाहा की टीमों को ऐसे क्षित्रों में जाकर sampling के निर्देश प्रश्च दिये गए हैं उन्होंने लोगों से भी आवान किया है कि सेंप्लिन की टीमों के साथ सहयोग करें ताकि संक्रमों को फैलने से रोका जा सके साथ में हमारे हैरी गयार हैरे लोगों कि है जतने हम आईने G person के लिये सहूलियत होगी और साथ में हमारे जो ह IP प्रेशर कम होगा तो हमारी निरंतर कही न कहीं पंचायतों के माध्यम से, ULBs के माध्यम से, Local ASHA, Health Worker, Medical Officers, उनके माध्यम से इन पेशिंट्स के साथ निरंतर संपर्क में रहना हमारा बहुत ज़रूरी है इसी के चलते थोड़ा पेशिंट्स का मनोबल बढ़ाने के लिए एक जो है, फील्ड से डारेक्ट फीडबाक लेने के लिए कि पेशिंट्स की देख रेक हुमा इसलेशन में कैसे हो रही है पेशिंट्स सच में कि स्थिती में हैं, कोई उनको दिक्कत आ रही है की नहीं तो हम लोग जो है, थोड़े जितना हो सके हम पेशिंट्स को फिजिकली विजिट कर रहे हैं, of course with due precautions दूर से घर के अंदर में गुस रहे हैं because हपना खुद की सेफटी भी बहुत जरूरी है वाइल वाकिंग इन टाइम्स अफ क्राइस और मैंने भी कुछ दिन पहले खुद विजिट किये थे कई सारे घर और पेशिंट्स ने काफी अच्छे जो important feedback दिये हमें जो है improvement लानों में भी उससे मदद मिलती है साथ में दूसरे जो अधिकारी होते हैं या health के हो या हमारे पंचायत की सतर्पे हो या revenue के सतर्पे हो या block level के अधिकारी भी थोड़े और proactive हो जाते हैं जब senior officers भी field में जो हैं खुद inspections करते हैं तो साथ-साथ में containment zones की inspection भी उसी के साथ हो जाती है तो हमें first hand देखने को मिल जाता है कि containment zone की उलंगन हो रही है कि नहीं हो रही है तो इसी के कड़ी में सभी SDM जो हैं उनको भी बोला गया है कि वो अपने-पने subdivisions में और videos भी जो है वो ऐसे randomly घरों की inspections करें और पिछले कल SDM हमीरपूर ने भी किये हैं और काफी एहम feedback जो है लोगों से आया है उनकी interaction और लोग खुश हो रहे हैं उस चीज से कि थोड़ा maneuver जो है उससे बढ़ता है घर वालों का भी maneuver बढ़ता है similarly सारे SDM अपने-पने सतर पे कर रहे हैं और और भी ज्यादा इन visits को जोर देने के लिए हमने उनको कहा हुआ है हमें एक दो जगा से ऐसी सूचना आई थी हमने local teams को immediately mobilize किया था और जो हमारी flying squad से उनको mobilize किया था जहां पे health department की surveillance teams को लगता है कि यहां पे pressing होनी चाहिए यहां पे संक्रमित लोग की संख्या जादा होने की संभावना है या जहां पे primary contact जादा है वहां पे orders पहले से ही हैं मैं बार बार दोहराना नहीं चाहती लेकिन यह बहुत हैं कि उन orders की हम पालना करें जहां पे surveillance team की opinion है कि यहां पे testing होनी की जरुवत है उनको निर्भाधित तरीके से testing करने की जो है वो निर्देश है और लोगों से फिर से गुजारिश है कि आप सभी के भलाई के लिए है कोई कथा हुई या कोई get together हुई और वो अप्रेल के महीने में हुई और आज तक जो एक के बाद एक के बाद एक जो है transmission से community transmission से बढ़ते जा रहे हैं तो इसलिए लोगों से फिर से अनुरोध है जे ऐसा feedback है कि काफी हद तक लोग काम कर दिया है लोगों ने आयोजन वगरा करना बट अभी भी लोग कर रहे हैं कई जगाओं पर हमारे teams रोज जा रही है इधर उदर से ऐसे news आ रही है ये बहुत आप लोगों के और हम सभी के health के लिए बहुत ही बड़ा खत्रा हो सकता है साथ में ऐसे आयोजनों का जो है मना करने के बावजुद्या नियमों के उलंगन में इस तरह के आयोजन करने का क्या नतीजा हो सकता है को हमारे सामने है इसलिए इस तरह के कोई भी चीजों को जो है बिल्कुल भी बढ़ावा ना दे खुद तो पार्टिसिपेट बिल्कुल ना करें और कहीं violation होती है तो तुरंट जो है हमें खबर दे या अपने पंचायत को खबर दे या local officers को खबर दे ताकि ऐसे violators की हिलाव action लिया जा सके